हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EducaTion Adda 99 पे। दोस्तों यहाँ पर छत्तीसगढ़ रोजगार पंजीयन या फिर नवीनीकरण आप कैसे कर पाएंगे 2024 में, इसकी जानकारी कंप्लीट आपको आज की इस वीडियो में हम देंगे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर इसके वेबसाइट में बदलाव कर दिया गया है। अब नए वेबसाइट के माध्यम से बिल्कुल घर बैठे ही आप अपने रोजगार पंजीयन भी कर सकते हैं, साथ में नवीनीकरण भी कर सकते हैं। आपको कहीं जाने की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो इस वीडियो में दोस्तों चलिए हम आपको नवीनीकरण कैसे करना है इसका प्रोसेस बताते हैं और रोजगार पंजीयन कैसे करना है इसके ऊपर तो पहले ही वीडियो हमने बना दी है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम आज का अपना ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अपने रोजगार पंजीयन का नवीनीकरण करने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको कोई सा भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है, ठीक है। फिर सर्च बार में आपको यहाँ पर सर्च करना है CG रोजगार पंजीयन, ठीक है। देख पाएंगे इस प्रकार से जैसे हम सर्च कर रहे हैं CG रोजगार पंजीयन, सेम इसी प्रकार से आपको सर्च कर लेना है। जैसे ही आप ये सर्च करेंगे फिर इस प्रकार से पेज आएगा, ठीक है, जिसमें यहाँ पर ऊपर में लिखा रहेगा C G dot G O V dot in और नीचे में यहाँ पर देख पाएंगे होम रोजगार विभाग छत्तीसगढ़ लिखा रहेगा, ठीक है। इसी वाले लिंक पर आपको सिंपली से क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इसमें क्लिक करते हैं देख पाएंगे रोजगार विभाग छत्तीसगढ़ रोजगार विभाग आपको देखने के लिए मिल जाता है। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, यहीं से आप यहाँ पर नवीनीकरण कर सकते हैं, साथ में नया रोजगार पंजीयन भी कर सकते हैं, ठीक है। तो नया रोजगार पंजीयन कैसे करना है इसके ऊपर तो हमने पहले ही वीडियो बना रखी है, वो वीडियो आपने नहीं देखे होंगे तो देख सकते हैं और अपना नया रोजगार पंजीयन कर सकते हैं, घर बैठे ही कर सकते हैं, आपको कहीं रोजगार कार्यालय जाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अब इसके बाद बात आती है कि नवीनीकरण कैसे करें। तो देखिए पहले नवीनीकरण का ऑप्शन नहीं था, लेकिन अब यहाँ पास नवीनीकरण भी ऑनलाइन किया जा सकता है। देख पाएंगे यहाँ पास ऑनलाइन नवीनीकरण का एक ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। यहाँ पास भी आपको अब नवीनीकरण करने के लिए इस ऑनलाइन नवीनीकरण के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना होगा। जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे थोड़ी देर वेट करेंगे, फिर कुछ इस प्रकार से यहाँ पास एक पॉपअप आ जाएगा, ठीक है, जिसमें यहाँ पास देख पाएंगे ई रोजगार पोर्टल पर पंजीयन हेतु महत्वपूर्ण दिशा निर्देश दिया गया है, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट दिशा निर्देश है जिसे चलिए हम आपको पहले बता देते हैं, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट में यहाँ पर सब देख पाएंगे, यदि आवेदक पूर्व से ही प्रदेश के किसी भी रोजगार कार्यालय, आप किसी भी जिले के रोजगार कार्यालय में यहाँ पर मार्गदर्शन केंद्र में पंजीकृत है तो दोबारा नया पंजीयन न करें, यहाँ पर ये निर्देश दिया गया है। तो कई लोग ऐसे हैं जो यहाँ पर नवीनीकरण न करके डायरेक्ट नया रोजगार पंजीयन कर रहे हैं, तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। अगर आपका एक बार पंजीयन हो चुका है तो आपको नवीनीकरण ही करना है, यहाँ पर ये निर्देश दिया गया है। चाहे आप किसी भी रोजगार कार्यालय में कराए हो, चाहे रायपुर, बिलासपुर या दुर्ग, कहीं पास भी कराए हो, आपको एक बार पंजीयन हो गया है तो आपको नवीनीकरण ही करना है, दोबारा पंजीयन नहीं करना है, ठीक है। इसके बाद ये एक और बताया गया, देख पाएंगे, यदि वह अपने पंजीयन में किसी भी प्रकार का अपडेट यानी कि अद्यतन या नवीनीकरण मतलब कि रिन्यूअल करना चाहता है तो वो अपना पुराना पंजीकरण क्रमांक डालकर आगे बढ़े पर क्लिक करके कर सकते हैं, ठीक है। तो कैसे करेंगे नवीनीकरण, यही हम आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। बिल्कुल निश्चिंत रहेगा, एक एक चीज स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे, सारी चीज आपको बारीकी से समझ आ जाएगा, ठीक है।
इसके बाद सेकेंड पॉइंट में देख पाएंगे बताया गया है यदि आवेदक प्रदेश के किसी भी रोजगार एवं स्वरोजगार मार्गदर्शन केंद्र में पूर्व में पंजीकृत नहीं है तो नया पंजीयन बटन पर क्लिक करके अपना नया पंजीयन कर सकते हैं, ठीक है। तो नया पंजीयन कैसे करना है इसके ऊपर तो हमने पहले ही वीडियो बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक हम दे देंगे, ठीक है। बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं, आपको रोजगार विभाग भी जाने की आवश्यकता नहीं है और आप घर बैठे ही अपना पंजीयन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो को देख लेंगे, ठीक है। चलिए अब आपको बताते हैं कि इसमें नवीनीकरण कैसे करना है। तो यहाँ पर कुछ और दिशा निर्देश दिया गया है, ये पंजीयन को लेकर ही है, इस सब के बारे में आगे आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो अब आपको आगे बढ़ने के सिंपली से नीचे आ जाना है। नीचे आएंगे फिर यहाँ पर आपको क्लिक here to proceed का एक ऑप्शन दिखाई देगा, ठीक है। इसी क्लिक here to proceed के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। अब जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे फिर देखेंगे यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ एम्प्लॉयमेंट वाला पेज ओपन होकर आ जाता है, जिसमें यहाँ पास यहाँ पर रेड कलर में कुछ लिखा गया है। चलिए इसे पढ़कर आपको बताते हैं। देख पाएंगे नवीनीकरण के लिए कृपया अपना पंजीकरण नंबर दर्ज करें। तो यहाँ पास आपको अपना पंजीकरण नंबर दर्ज करना है नवीनीकरण के लिए, ठीक है। ओल्ड जो पंजीकरण नंबर है जो पहले आपने रोजगार पंजीयन कराया थे उसी में दिया रहता है, उसी को यहाँ पास इंटर करना है, ठीक है। इसके बाद और विवरण प्राप्त करें बटन पर क्लिक करें। तो यहाँ पास विवरण प्राप्त करें बटन दिया गया, इसी पर हमें क्लिक करना है, ठीक है। तो चलिए हम आपको ये सारा चीज़ करके बताते हैं। तो आप अपने रोजगार पंजीयन पर देखिएगा, यहाँ पर पंजीयन क्रमांक करके लिखा रहता है या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर करके, उसी को अब यहाँ पास आपको डालना है। तो चलिए हम पहले डाल लेते हैं, फिर आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पास अपना पुराना पंजीयन क्रमांक डाल लेते हैं। इसके बाद सिंपली से आपको विवरण प्राप्त करे के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना होगा। जैसे ही आप विवरण प्राप्त करे के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे फिर देखेंगे यहाँ पास विवरण ओपन होकर आ जाता है, जिसमें नीचे में यहाँ पर सारी जानकारी दी गई है, जिसमें यहाँ पास आपको अपना पंजीयन क्रमांक, साथ में नाम, पिता का नाम, जन्मतिथि, मोबाइल नंबर, साथ ही साथ आपका पंजीयन दिनांक और नवीनीकरण दिनांक भी अलग से आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। अब इसी में दोस्तों यहाँ पास आप ध्यान देंगे, आपका देख पाएंगे पंजीयन नवीनीकरण के लिए लंबित है। पंजीयन नवीनीकरण की अवधि यहाँ पर जो डेट दिखाई गई है उसी डेट के बीच में आपको करनी होगी, ठीक है। कृपया अपना पंजीयन नवीनीकृत करने के लिए रिन्यू बटन पर क्लिक करें। तो यहाँ पास आप डेट देख लेंगे, इससे पहले यहाँ पर नवीनीकरण नहीं होगा और इसके बाद करेंगे तो आप नवीनीकरण नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इस डेट के बीच में आपको अपना नवीनीकरण कर लेना है। आपके में जो डेट दिखाता है वो आप देख लेंगे, ठीक है। अब नवीनीकरण करने के लिए इस रिन्यू बटन पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे फिर देखेंगे यहाँ पर इस प्रकार से आपके सामने पेज ओपन होकर आ जाता है, ठीक है। चलिए थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हैं, फिर यहाँ पर आप देख पाएंगे पंजीयन नवीनीकरण का एक पेज आपको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। जिसमें यहाँ पास तो सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप इस मोबाइल नंबर पे अगर आपके पास नहीं है और आप दूसरे मोबाइल नंबर पे ओटीपी चाहते हैं तो यहाँ पास अपना मोबाइल नंबर पे भी अपडेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, यहाँ ये अपडेट हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद आपको यहाँ पास मोबाइल ओटीपी भेजे के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पे, इस पर क्लिक करेंगे फिर यहाँ पर जो मोबाइल नंबर दिया रहेगा उसमें ओटीपी भेज दिया जाएगा, ठीक है। उस ओटीपी को यहाँ पास आपको इंटर करना है। तो चलिए हम यहाँ पास ओटीपी भेजे के ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही हम इसमें क्लिक करेंगे देखेंगे यहाँ पास ओटीपी सफलतापूर्वक मोबाइल नंबर पर भेजा गया, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पास ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब वो ओटीपी हमारे मोबाइल नंबर पे आ गया है। चलिए अब हम यहाँ पास एंटर कर लेते हैं। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पास हमने वो ओटीपी भी इंटर कर लिया। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर मोबाइल ओटीपी सत्यापित करके ऑप्शन पर सिंपली से आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे देखेंगे ओटीपी सफलतापूर्वक सत्यापित किया गया बोला जा रहा है, ठीक है। तो ओटीपी का सत्यापन हो गया है। अब ओके पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही हमने ओके पे क्लिक किया, इसके बाद आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हैं, फिर देखेंगे यहाँ पास आधार, यहाँ पर आवेदक का आधार नंबर बोला जा रहा है। तो यहाँ पास आवेदक का आधार नंबर आपको डाल देना है अपना, जिसका भी आप कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पास आधार ओटीपी भेजे पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आधार पे जो ओटीपी आएगा उस ओटीपी को यहाँ पास इंटर करना है। तो चलिए ये भी हम कर लेते हैं। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों हमने यहाँ पास आधार नंबर भी इंटर कर लिए, ठीक है। और साथ में यहाँ पास जो आधार के अनुसार आवेदक का नाम है वो भी हम यहाँ पास इंटर कर लिए। इसके बाद अब सिंपली से हमें यहाँ पास आधार ओटीपी भेजे के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब जैसे ही हमने यहाँ पास क्लिक किए, फिर देखेंगे यहाँ पास बोला जा रहा है अलर्ट, कृपया आधार सहमति प्रदान करें। तो आपको क्या करना है, सिंपली से इसमें ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आधार सहमति इसीलिए बोला गया क्योंकि हमने यहाँ पास इस बॉक्स में क्लिक नहीं किए थे, ठीक है। तो बॉक्स पर हम यहाँ पास क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम यहाँ पास आधार ओटीपी भेजे के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं क्योंकि हमने यहाँ पास सहमति दे दी है। अब जैसे ही हम ओटीपी भेजे के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, ठीक है, इसके बाद हमारे आधार नंबर पे जो मोबाइल नंबर लिंक है उसमें ओटीपी भेज दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम थोड़ी देर वेट कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से यहाँ पर पॉपअप आ जाता है कि आपके आधार से जुड़े मोबाइल नंबर पर ओटीपी सफलतापूर्वक भेजा गया, ठीक है। तो अब यहाँ पास ओटीपी भेज दिया गया है। अब आपको उस ओटीपी को डालना होगा। तो इसके लिए आपको सिंपली से अब ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों अब जो ओटीपी आपके आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आया है उस ओटीपी को आपको इस वाले बॉक्स में डाल देना है। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आए ओटीपी आप एंटर कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पास आधार ओटीपी सत्यापित करके ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों अब आपके सामने इस प्रकार से एक पॉपअप आ जाता है कि आधार ओटीपी सफलतापूर्वक सत्यापित। तो यहाँ पर आपका आधार वाला ओटीपी भी सत्यापित हो गया है। अब सिंपली से आपको ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाता है जिसमें यहाँ पर लिखा रहता है रोजगार पंजीयन अपडेट फॉर्म, ठीक है। तो यहाँ पास आपने अपना रोजगार पंजीयन पहले कराए थे, अब इसके यहाँ पर नवीनीकरण करेंगे तो इस प्रकार से यहाँ पास अपडेट फॉर्म लिखा हुआ आएगा, ठीक है। जिसमें यहाँ पर पहले आपने रोजगार पंजीयन कराए थे तो उसी रिकॉर्ड के अनुसार यहाँ पास नाम देखने के लिए मिल जाता है, साथ में आधार कार्ड के अनुसार भी यहाँ पास अंग्रेजी में नाम देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पास आपको अपना मोबाइल नंबर भी देखने के लिए मिल जाता है। अब दोस्तों आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको अपने पिताजी का नाम देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पास आपका जेंडर पहले से सिलेक्टेड रहता है तो ठीक है, नहीं है तो यहाँ पास आप सिलेक्टेड कर सक सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पास आपकी वैवाहिक स्थिति भी देखने के लिए मिल जाती है। पहले आपने रोजगार पंजीयन कराए थे तो अविवाहित थे और अभी आपका विवाह हो चुका है तो यहाँ पास आप अपडेट कर सकते हैं, विवाह पे टिक कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी तक आप अविवाहित ही है तो यहाँ पास कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। और साथ में यहाँ पास आपका डेट ऑफ बर्थ भी, आपका जन्म तिथि देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पास आपकी जाति पहले से सिलेक्टेड है तो ठीक है, अगर नहीं है तो दोस्तों यहाँ पास सिंपली से क्लिक करेंगे और यहाँ पास आपका जाति जैसे अन्य पिछड़ा वर्ग या फिर अनुसूचित जनजाति या फिर अनुसूचित जाति आप सामान्य वो आप सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। वैसे यहाँ पास नवीनीकरण कर रहे हैं तो पहले से बहुत से चीज़ यहाँ पास फुलफिल होकर ही आता है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आप देखेंगे आपसे दिव्यांग है या फिर नहीं वो पूछा जाता है। अगर ये नहीं आता है तो यहाँ पास हाँ या ना आप सिलेक्ट कर लेंगे, अगर पहले से सिलेक्टेड रहता है तो भी आप यहाँ पास देख पाएंगे, इस प्रकार से कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद पहले आपने रोजगार पंजीयन कराए थे तो आपका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या था, यहाँ पास ट्वेल्थ ही था। अब यहाँ पास आप अपना हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपका बदल गया है तो यहाँ से आपका जो भी अब हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर सारे कोर्सेज आपको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। तो आपने जिस भी कोर्स में यहाँ पास आपका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है अभी वो यहाँ पास इस प्रकार से सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पास विषय आपसे पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पास विषय भी आप चुनिए पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पर सारे विषय यहाँ पर आ जाता है। तो कौन से विषय में आपने किए हैं वो विषय भी यहाँ पर चयन कर लेंगे, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पर ग्रेजुएशन चयन किया और ग्रेजुएशन कौन से विषय में हुआ वो भी चयन कर लिया, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज दिखता है तो आप जिस भी कोर्स में कर रहे हैं उसी का चयन करेंगे, ठीक है, यहाँ पर अपने अनुसार। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पास आपसे पूछा जाता है रोजगार की स्थिति, ठीक है। तो यहाँ पर रोजगार की स्थिति में पहले आप विद्यार्थी थे, ठीक है, तो यहाँ पर विद्यार्थी सेलेक्टेड है, अगर नहीं है तो आप अभी भी विद्यार्थी हैं तो कर सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर केंद्र सरकार द्वारा नियोजित जैसे ग्रुप ए बी सी डी या फिर दैनिक वेतन या फिर संविदा पर है तो इसका आप चयन कर सकते हैं। अभी भी यहाँ पास आप इसमें अपडेट कर सकते हैं, लेकिन अब यहाँ पास आप विद्यार्थी नहीं है, आप यहाँ पास कहीं निजी क्षेत्र में नौकरी करते हैं या फिर स्वरोजगार स्वयं का रोजगार है या फिर मजदूरी करते हैं या फिर बेरोजगार है तो यहाँ पास आप अपने अनुसार इसका चयन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पास आप उसका चयन कर लेंगे और अभी भी विद्यार्थी हैं तो विद्यार्थी का ही आप चयन करेंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पास ये पहले से सिलेक्टेड रहता है, ठीक है। यहाँ पर विदेश में नौकरी में रुचि है तो यहाँ पास हाँ या ना यहाँ पास आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, फिर दोस्तों यहाँ पास आपके पता की जानकारी आपको देखने के लिए मिल जाती है। दोस्तों यहाँ पास अगर आपका पता पहले से फुलफिल है तो यहाँ पास कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन दोस्तों अभी आपका पता यहाँ पर बदल गया है तो यहाँ पास पहले से यहाँ पर है डला है उसमें यहाँ पर अभी भी आप इसमें अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पास आपका राज्य और यहाँ पास आपका जिला और साथ में यहाँ पर शहरी या फिर ग्रामीण, ये सब चीज़ आप अलग से सेलेक्ट कर सकते हैं अगर बदल गया तो। और अगर बदला नहीं है तो इसे आप जैसे का तैसे ही रहने दीजिएगा, इसमें भी आपको कोई भी अपडेट करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। क्योंकि आपने नवीनीकरण कर रहे हैं इसीलिए यहाँ पास ये सभी डलकर ही आता है, इसमें आपको दोबारा कुछ कुछ चीज़ों को यहाँ पर डालने की आवश्यकता नहीं पड़ती, ठीक है। तो देखेंगे यहाँ पास कृपया प्रोफाइल फोटो अपडेट करें बोला जा रहा है। तो यहाँ पास अब आपको अपना एक फोटो अपलोड करना होगा। तो देखेंगे यहाँ पास प्रोफाइल फोटो जेपीजी प्रारूप में ही अपलोड करे बोला जा रहा है और प्रोफाइल फोटो का साइज यहाँ पर 10 से 100 केबी के बीच में ही होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। अगर 10 से कम केबी है या फिर 100 से अधिक है तो यहाँ पास ये अपलोड नहीं होगा, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखते हुए यहाँ से आपको अब अपलोड करनी होगी। तो अपलोड करने के लिए यहाँ पास आपको चूज फाइल के ऑप्शन पर क्लिक कर लेनी होगी। इसमें क्लिक करने के बाद आपने जिस भी ब्राउजर में रखे हैं यहाँ से आपको अपना फोटो का सिलेक्शन कर लेना होगा। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों जैसे ही आप अपना फोटो चयन करते हैं फिर इस प्रकार से यहाँ पर सेलेक्ट होकर अपलोड होकर आ जाता है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करेंगे दोस्तों, इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पास घोषणा पत्र लिखा हुआ आ जाता है, ठीक है। जिसमें दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पास एक डिब्बे दिया गया है, इसमें दोस्तों आपको एग्री कर लेना है, ठीक है। यहाँ पास जिसमें क्या लिखा है वो भी आप देख पाएंगे कि मैं घोषणा करता हूँ या फिर करती हूँ कि मेरे द्वारा प्रविष्ट की गई समस्त जानकारी सही है, तो आपको सही सही ही फिल करनी है, ठीक है। यहाँ पास कोई भी आपको गलती नहीं करनी है। तथा मुझे संज्ञान है कि मेरे द्वारा प्रदान की गई कोई भी जानकारी गलत पाई जाती है तो मेरे पंजीयन निरस्त किया जा सकता है। तो इस तरह से यहाँ पास आपको ये घोषणा पे टिक कर लेना है, ठीक है, और आपको सही जानकारी आपकी फिल करनी है, ठीक है। अब ये सब चीज़ कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको सुरक्षित करे का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। तो सुरक्षित करे के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इससे पहले एक बार और चेक कर लेंगे आपने जितने भी डिटेल यहाँ पर फिल की है उसमें कोई गलती तो नहीं हो गई है, ठीक है। और सारा चीज़ आप यहाँ पर चेक कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको इस सुरक्षित करे के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक न्यू पेज आ जाएगा जिसमें यहाँ पर सक्सेस लिखा हुआ रहता है। साथ में यहाँ पर पंजीयन फॉर्म सफलतापूर्वक सुरक्षित किया गया, आपका पंजीयन क्रमांक यहाँ पास नया आपको मिल जाता है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पास ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाता है जिसमें दोस्तों यहाँ पास आपका एक्सटेंड फॉर्म प्रिंट वाला पेज आपको देखने के लिए मिल जाता है, जो यहाँ पास रोजगार विभाग के माध्यम से जब आप ऑफलाइन कराते थे रोजगार पंजीयन या नवीनीकरण तो इसी वाले पेज को यहाँ पास आपको लास्ट में दिया जाता था, ठीक है। तो देख पाएंगे इसी वाले पेज आपको यहाँ पास देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आप ये फॉर्म मोबाइल से भर रहे हैं तो आपको इसे प्रिंट करा लेना है, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर टिप्पणी में आप देख पाएंगे लिखा हुआ है कि यह रोजगार पंजीयन प्रमाण पत्र कंप्यूटर जनित है, इसमें हस्ताक्षर की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो आपको रोजगार कार्यालय दोबारा जाने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आप आसानी से इसी प्रकार से घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन के या फिर कंप्यूटर के माध्यम से यह रोजगार पंजीयन या फिर नवीनीकरण कर सकते हैं, ठीक है। रोजगार पंजीयन करने के ऊपर भी पहले ही वीडियो बनाए हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप चेक कर लेंगे, ठीक है।
तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपना रोजगार पंजीयन या नवीनीकरण कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों चलिए अब आपको बताते हैं इस वाले फॉर्म को आप PDF में सेव कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर जो प्रिंट का एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, इसी प्रिंट के ऑप्शन पर सिंपली से आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपका प्रिंट वाला पेज आपको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। अब दोस्तों इसे आप PDF में बड़ी ही आसानी से सेव कर सकते हैं। अगर यहाँ पास ऊपर में सेव का ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो उसी पर क्लिक कर लीजिए, या फिर दोस्तों एक थ्री डॉट इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल जाएगा, इस पर क्लिक कीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सेव एस PDF का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। फिर दोस्तों आप जिस भी फोल्डर में सेव करना चाहते हो उस फोल्डर का सिलेक्शन करके यहाँ पास इस प्रकार से आप इसे PDF में सेव कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों आपको इस वाले फॉर्म को आपको किसी भी कंप्यूटर सेंटर या फिर चॉइस सेंटर पर जाकर आप इसे बड़ी ही आसानी से प्रिंट करा सकते हैं और अपने पास रख लीजिएगा, ठीक है। आपको रोजगार कार्यालय जाने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, यहाँ पास इसमें बिल्कुल स्पष्ट रूप से ये लिखा भी है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप अपने रोजगार पंजीयन का नवीनीकरण कर सकते हैं। उम्मीद है इस वीडियो के माध्यम से आपको कंप्लीट समझ में आ गया होगा कैसे करना है, ठीक है। तो वीडियो को दोस्तों जरूर एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा ताकि आने वाले अपडेट के बारे में आपको बिल्कुल जानकारी मिल सके। साथ ही साथ इस वीडियो को आगे अन्य दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी अपना रोजगार पंजीयन का नवीनीकरण इसी प्रकार से घर बैठे ही कर सके। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, चलिए फिर से मिलेंगे आपके साथ एक नए वीडियो लेकर। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।